अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, जैसा कि हम लास्ट लेक्चर में Solution of Quadratic Equation को डिस्कस कर रहे थे, तो उसमें हमने एक उसका मेथड किया था सोल्यूशन बाय फैक्टराइजेशन। स्टूडेंट्स, तो आज हम सोल्यूशन जो है वो उसका सेकंड मेथड के ज़रिए डिस्कस करते हैं, solution by completing square. Solution of quadratic equation by completing square. तो स्टूडेंट्स, गिवन इक्वेशन को यूज़ करते हुए हमने QuadraticEquation का सोल्यूशन लेना है कंप्लीटिंग स्क्वायर के ज़रिए। तो जी स्टूडेंट्स, अब हम कंप्लीटिंग स्क्वायर के ज़रिए सॉल्व करते हैं। तो इसके लिए अब हम इसकी एग्जांपल के लिए, इसके सोल्यूशन के लिए एक क्वेश्चन लेते हैं। वो हमारे पास है seven x square plus two x minus one is equal to zero. अब इस इक्वेशन को कंप्लीटिंग स्क्वायर के ज़रिए सॉल्व करते हैं। तो कंप्लीटिंग स्क्वायर में जब आपने सॉल्व करना है तो सोल्यूशन लेने से पहले कंप्लीटिंग स्क्वायर के लिए ये नेसेसरी होता है कि हमने एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन बनाना है। अगर वन से ज़्यादा कोएफिशिएंट आ रहा है तो उस कोएफिशिएंट को हम वन बनाएंगे। अब सेवन आ रहा है तो हम क्या करेंगे, हर टर्म को सेवन से डिवाइड कर देंगे। तो divide by seven on both sides, ये बन जाएगा seven x square over seven plus two x over seven minus one over seven is equal to zero over seven. Seven seven से cancel, x square plus two over seven x, ये नहीं कैंसिल हो रहा, माइनस वन ओवर सेवन और यह वाला रह गया ज़ीरो। तो जब हम एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन बना चुके होंगे तो तब हमने जो कांस्टेंट टर्म आ रही होगी उसको हमने राइट साइड पे ले जाना है। तो राइट साइड पे ये जब जाएगा तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, ये बन जाएगा x square plus two over seven x is equal to ये माइनस वन ओवर सेवन यहाँ पे आके प्लस वन ओवर सेवन बन जाएगा। जब यहाँ तक ये फॉर्म बन जाएगी फिर हमने x का कोएफिशिएंट जो है वो रफ में ले जाना है।
two over seven. ये जो x का कोएफिशिएंट है इसका हमने हाफ लेना है। हाफ लेने से मुराद ये है कि ओवर में हमने टू लगाना है, ऑलरेडी ओवर मौजूद है तो क्या कर देंगे, ओवर वाले को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब मल्टीप्लाई कर देंगे फिर हमने इसको सिंप्लीफाई करना है। अगर ऊपर नीचे सेम फैक्टर कैंसिल होता है तो वो कर देना है, अदरवाइज ऊपर वाला वैसे रह जाएगा, नीचे वाले दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे। अब ये टू इस टू से कैंसिल हो रहा है तो अब हमारे पास बच गया वन ओवर सेवन। तो वन ओवर सेवन हमारे पास क्या आ गया, x के कोएफिशिएंट का हाफ आ गया। अब इस हाफ को हमने बोथ साइड पे ऐड कर देना है, adding one over seven square, यानी जो हमने x के कोएफिशिएंट का हाफ लिया उसका स्क्वायर बोथ साइड पे ऐड कर देंगे। तो add adding one over seven square on both sides, ये ऊपर वाली इक्वेशन बन जाएगी x square plus seven two over seven x plus one over seven square is equal to one over seven. Students ये वन ओवर सेवन स्क्वायर हम अपनी तरफ से कर रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा, ये इधर भी ऐड करना पड़ेगा तो वन ओवर सेवन स्क्वायर। अब इधर हमारे पास दो टर्म्स आ रही हैं जिन पे होल स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर और ये वन ओवर सेवन स्क्वायर, और दोनों पॉजिटिव हैं। जब दोनों दो पॉजिटिव टर्म जो है वो होल स्क्वायर में आ जाएं तो फिर हमने थर्ड वन को चेक करना होता है कि आया कि वो टू ए बी कंडीशन को सेटिस्फाई करेगी या नहीं करेगी। तो अभी हम चेक करते हैं, ये आ गया एक्स स्क्वायर प्लस, अब इसको तोड़ देते हैं टू फार्मूले वाला। स्टूडेंट ये हमारे पास रिलेशन होता है a square plus two a b plus b square. तो इसमें या प्लस या माइनस कुछ भी हो सकता है, लेकिन इस टर्म का और इस टर्म का, इन दोनों का पॉजिटिव होना ज़रूरी है। तो ये दोनों टर्म हमारे पास उस फॉर्म में आ रही हैं, ये पॉजिटिव है। यहाँ पे प्लस का साइन है, यहाँ प्लस लगाया टू। अब फर्स्ट टर्म जिस पे स्क्वायर है एक्स और सेकंड टर्म जिस पे स्क्वायर आ रहा है वो है वन ओवर सेवन और plus one over seven square as it रहेगा, और राइट साइड को हमने सिंप्लीफाई कर देना है, वन ओवर सेवन प्लस, अब होल पे स्क्वायर आ रहा है तो it means ये वन का स्क्वायर है, वन का स्क्वायर वन ही रहेगा और सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन आ जाएगा। तो अब हम तो जी स्टूडेंट्स अब इसको मज़ीद हम चेक करते हैं। ये आ रहा है two x one over seven, जब मल्टीप्लाई करते हैं तो two one are two, two over seven x, तो यहाँ भी टू ओवर सेवन एक्स आ रहा है। तो ये बन गया हमारे पास a square plus two a b plus b square. तो ये भी मैंने इसकी फॉर्म लिखी थी कि a square plus two a b plus b square. तो इसको अगर हम क्लोज करते हैं तो ये बन जाता है हमारे पास a plus b whole square. तो उस आइडेंटिटी के मुताबिक हम इसको क्लोज कर देते हैं, तो ये हमारे पास एज अ ए जो है वो x आ रहा है और as a b one over seven, तो क्या आ जाएगा x plus one over seven whole square is equal to, अब इधर वाले दोनों फ्रैक्शन की फॉर्म में इनको हमने ऐड करना है, तो ऐड करने के लिए हमें एल सी एम लेना पड़ेगा। उनचास और सेवन के एल सी एम लेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा उनचास। अब एल सी एम को फर्स्ट टर्म के डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं, उनचास को सेवन पे डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट मिलेगा सेवन। जो रिजल्ट मिलेगा उसी को हमने क्या कर देना, उसी टर्म की न्यूमरेटर यानी ऊपर वाली टर्म से मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये आ जाएगा सेवन मल्टीप्लाई बाय वन और बिटवीन में साइन जो है वो प्लस का है, वो प्लस वैसे ही रह जाएगा। और जब उनचास उस एल सी एम को इस उनचास पर डिवाइड करेंगे तो वन वन को वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, इधर वाला एज it आ जाएगा plus one over seven whole square is equal to seven को वन से मल्टीप्लाई किया सेवन प्लस वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो one over forty nine, x plus one over seven square seven plus one eight over forty nine. अब ये सिंप्लीफाई होगी राइट साइड, तो अब हमने क्या करना है, इस स्क्वायर को ख़त्म करना है क्योंकि हमें तो x चाहिए। पहले स्क्वायर ख़त्म होगा तो उसके बाद, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। टेक स्क्वायर रूट, यहाँ आ जाएगा x plus one over seven square, इस पे square root is equal to eight over forty nine square root. ये स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल, यहाँ आ गया x plus one over seven is equal to, अब square root of eight, eight का स्क्वायर रूट कंप्लीटली सॉल्व नहीं होगा, लिहाजा हम एट को फैक्टराइज कर देते हैं टू पे, two four eight, two two four, two one are two, two यहाँ पे आ रहा है थ्री टाइम, तो ये बन जाएगा two multiply by two multiply by two square root over forty nine का स्क्वायर रूट अलग से सॉल्व करेंगे तो वो बन जाएगा सेवन, यहाँ पे आ जाएगा। अब हमें चाहिए x, ये यहाँ पे प्लस हो रहा है, इसको राइट साइड पे ले जाते हैं, सॉरी यहाँ पे हमने स्क्वायर रूट सॉल्व करते हुए प्लस माइनस भी लगाना है। जब इसको उधर ले जाएंगे तो ये माइनस हो जाएगा, x is equal to minus one over seven plus minus, अब ऊपर स्क्वायर रूट है तो हम क्या कर देते हैं, इसको टू का पेयर एक बना लेते हैं, यानी हम इसको लिख देते हैं टू स्क्वायर, इसका स्क्वायर रूट क्योंकि मल्टीप्लाई हो रहे हैं अलग कर देते हैं, और इस टू का स्क्वायर रूट अलग कर देते हैं, और ओवर कितना आ जाएगा सेवन। स्टूडेंट यहाँ पे बच गया x is equal to अब इन दोनों का ओवर सेम, तो वही उनका एल सी एम आ जाएगा सेवन। अब ऊपर ये स्क्वायर और ये स्क्वायर रूट कैंसिल हो रहा है, तो यहाँ पे दोनों का सेम ओवर आ रहा है। जब एल सी एम को सेवन पे डिवाइड करेंगे वन, वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन प्लस माइनस, ये स्क्वायर रूट और स्क्वायर ख़त्म हो चुके हैं और यहाँ पे रह गया टू और स्क्वायर रूट में आ रहा है स्क्वायर रूट ऑफ टू। तो ये इससे मजीद ये स्क्वायर रूट टू की वजह से सॉल्व नहीं हो रहा, लिहाजा यहीं पे ये हमारा सोल्यूशन जो है वो एंड हो जाएगा। इसी का हम क्या कर देते हैं, सोल्यूशन सेट बना देते हैं। तो ये आ गया minus one plus minus two into square root of two over seven और यहाँ पे क्या कर देते हैं, इसको एंड कर देते हैं। जी स्टूडेंट्स क्लियर हुई वाली बात? चलें जी, अब हम एक और क्वेश्चन लेते हैं जो इस कंसेप्ट को मजीद जो है वो क्या करेगा, क्लियर करेगा। जी स्टूडेंट, तो सेकंड क्वेश्चन हम और एक सॉल्व करते हैं इसी मेथड से, और वो क्वेश्चन हमारे पास है इलेवन एक्स स्क्वायर माइनस आ रहा है हमारे पास minus thirty four x plus three is equal to zero. अब हम इस क्वेश्चन को भी कंप्लीटिंग स्क्वायर के ज़रिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट इलेवन, इलेवन को हमने बनाना है वन, तो इस पूरी इक्वेशन की हर टर्म को क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, divide by eleven on both sides. यहाँ बन गया eleven x square over eleven minus thirty four over eleven x plus three over eleven is equal to zero over eleven. अब ये इलेवन इस इलेवन से कैंसिल, तो यहाँ पे आ गया x square minus thirty four over eleven x plus one three over eleven is equal to zero. X square का कोएफिशिएंट वन, अब कांस्टेंट को हम जो है वो यहाँ से राइट साइड पे शिफ्ट करते हैं तो उसमें इसका साइन चेंज हो जाएगा, minus thirty four over eleven x is equal to minus three over eleven. अब हम x का कोएफिशिएंट लेते हैं जो कि हमारे पास आ रहा है थर्टी फोर ओवर इलेवन। अब हमने लेना है इसका हाफ। हाफ लेते हुए हम क्या कर देंगे, ओवर वाले को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, two one are two, two one are two, one carry fourteen, तो सेवन आ गया, सेवनटीन ओवर इलेवन हमारे पास इसका हाफ बच गया। इस हाफ को बोथ साइड पे ऐड कर देते हैं, एडिंग सेवनटीन ओवर इलेवन, इसका स्क्वायर लेंगे और क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे।
तो ये इक्वेशन बन जाएगी हमारे पास x square minus thirty four over eleven x plus seventeen over eleven square is equal to minus three over eleven plus seventeen over eleven square. तो ये स्टूडेंट्स इधर फिर हमारे पास वही फॉर्म आ गई, ए स्क्वायर, अब आ रहा है प्लस की बजाय माइनस आ रहा है तो minus two a b plus b square. तो ये दोनों फॉर्म तो हमारे पास आ गई। अब इसको हमने चेक करना है क्या वाकई ये सेटिस्फाई होता है इस पर या नहीं हो रहा। तो फिर इसके लिए हम क्या कर देते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस टू फॉर्मूले वाला, फर्स्ट टर्म जिस पे स्क्वायर है एक्स और सेकंड टर्म जिस पे स्क्वायर है सेवनटीन ओवर इलेवन प्लस क्या हो जाएगा ये seventeen over eleven square is equal to, अब राइट साइड के जो कॉन्स्टेंट्स हैं इनको हमने सिंप्लीफाई करना है, minus three over eleven plus seventeen का स्क्वायर रूट लेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास two eighty nine over eleven का स्क्वायर आ जाएगा वन ट्वेंटी वन। स्टूडेंट्स अब देखें तो ये मल्टीप्लाई करते हैं तो सेवनटीन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी फोर ओवर में इलेवन आ रहा है, seven thirty four over eleven x, ये इसी से सेटिस्फाई हो रहा है। तो ये बन गया हमारे पास a square minus two a b plus b square. तो यहाँ पे हम इसको क्लोज कर देते हैं उसी आइडेंटिटी के मुताबिक। तो ये माइनस टू ए बी है तो इसके मुताबिक ये बन जाएगा a minus b whole square. तो इसको क्लोज करते हैं तो ये बनेगा x minus seventeen over eleven square is equal to, अब इधर वालों का ये फिर फ्रैक्शन की फॉर्म में आ रहे हैं, ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन और इलेवन का एल सी एम लेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा वन ट्वेंटी वन। अब एल सी एम को फर्स्ट टर्म के डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं तो हमें इलेवन ही मिलेगा और इलेवन को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, minus three multiply by eleven plus one twenty one को वन ट्वेंटी वन पे ही डिवाइड करेंगे तो वन वन को ऊपर वाले से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये आ गया टू एटी नाइन। इधर वाला सेम ही रहने देंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा x minus seventeen over eleven whole square is equal to, अब इनको मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री थ्री को इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे minus thirty three plus two eighty nine over eleven sorry one twenty one. अब उन दोनों को ऐड कर लेते हैं, ये प्लस का है ये माइनस का है तो ये माइनस होंगे, नाइन में से थ्री माइनस करेंगे तो सिक्स, फाइव में से एट माइनस करेंगे तो हमारे पास बच जाएगा एट में से थ्री माइनस किए फाइव और ये टू जो है वो एज it आ जाएगा ओवर वन ट्वेंटी वन और इधर हमारे पास आ जाएगा x minus seventeen over eleven whole square. अब इस स्क्वायर को ख़त्म करना है तो इसके लिए हमें स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा, टेक स्क्वायर रूट।
स्क्वायर रूट लेंगे तो ये हमारे पास बन जाएगा x minus seventeen over eleven whole square is equal to two fifty six over one twenty one. चूँकि हम स्क्वायर रूट ले रहे हैं तो बोथ साइड पे स्क्वायर रूट लगा देते हैं, ये स्क्वायर और ये square root cancel. X minus seventeen over eleven is equal to plus minus two fifty six, इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो ये हमारे पास बच जाएगा sixteen over one twenty one, sorry one twenty one का स्क्वायर रूट जो है वो इलेवन आ जाएगा। अब हमें x चाहिए, ये राइट साइड पे जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, यहाँ पे बच गया x is equal to minus है तो ये यहाँ पे आके plus seventeen over eleven plus minus sixteen over eleven. अब चूंकि दोनों टर्म्स का डिनोमिनेटर सेम है तो यही एल सी एम आ जाएगा इलेवन और ऊपर वाले वैसे सेवनटीन प्लस माइनस सिक्सटीन, ये x की वैल्यू आ गई। अब चूंकि दोनों जो है वो रैशनल फॉर्म में आ रहे हैं, क्योंकि लास्ट वाले क्वेश्चन के अंदर जो प्लस माइनस के बाद वाली वाली टर्म थी वो इरेशनल फॉर्म में थी, जिसको हम प्लस माइनस में मज़ीद सिंप्लीफाई नहीं कर पा रहे थे, तो हमने वहीं पे स्किप कर दिया था। लेकिन ये आगे सॉल्व हो रहा है तो अब हम इसको क्या कर देते हैं, x is equal to plus minus के साइन का मतलब है एक दफ़ा हमने इसको प्लस में लेना है और एक दफ़ा हमने इसको माइनस में लेना है। Seventeen minus sixteen over eleven, seventeen और सिक्सटीन को ऐड करेंगे तो ये हमारे पास बच जाएगा थर्टी थ्री ओवर इलेवन, और इधर वाले में सेवनटीन में से सिक्सटीन को माइनस कर देंगे तो one over eleven, eleven one are eleven, eleven three thirty three, x is equal to three and x is equal to one over eleven. ये इसकी वैल्यूज आ गई। अब हम स्टूडेंट्स क्या कर देते हैं, इसका सोल्यूशन सेट बना देते हैं। तो ये आ जाएगा वन ओवर इलेवन थ्री और ये सोल्यूशन। जी स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर के लिए यहीं तक काफ़ी। इंशाल्लाह कल हम बकिया जो इसके रिमेनिंग क्वेश्चन हैं वो हम इसी मेथड के ज़रिए सॉल्व करेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।